तो देखते हैं यहाँ पे क्वेश्चन नंबर एट में हमसे क्या पूछा गया है। A solution contains 5.6 ml of alcohol mix with 75 ml of water, calculate the concentration of this solution. तो जो हमारे यहाँ पे सॉल्यूट है वो हमारे यहाँ पे क्या है, लिक्विड है, जिसकी वजह से हम यहाँ पे वॉल्यूम लेके चलेंगे। तो मैं यहाँ पे लिख लेता हूँ वॉल्यूम ऑफ सॉल्यूट। तो सॉल्यूट का जो यहाँ पे वॉल्यूम है, मतलब जो यहाँ पे तो अल्कोहल का जो यहाँ पे वॉल्यूम दे रखा है वो यहाँ पे कितना है, 5.6 ml है। उसके बाद यहाँ पे क्या दे रखा है, वाटर का, मतलब यहाँ पे सॉल्वेंट का दे रखा है। तो मैं यहाँ पे लिख लेता हूँ वॉल्यूम ऑफ सॉल्वेंट। तो सॉल्वेंट का यहाँ पे कितना गिवन है, 75 ml given है। तो हम यहाँ पे क्या निकालना है, सबसे पहले वॉल्यूम ऑफ सॉल्यूशन निकालना है। तो लिख लेते हैं यहाँ पे वॉल्यूम ऑफ सॉल्यूशन। तो इसके लिए हमें यहाँ पे क्या करना पड़ेगा, volume of solute plus volume of solvent को ऐड करना पड़ेगा। तो वो हम यहाँ पे कर लेते हैं 5.6 प्लस 75, तो ये हमारे यहाँ पे कितना हो जाएगा, 80.6 ml हो जाएगा। अब हमें यहाँ पे क्या निकालना था, कंसंट्रेशन ऑफ सॉल्यूशन निकालना था। क्या निकालना था हमें यहाँ पे, कंसंट्रेशन ऑफ सॉल्यूशन, जो कि हमारा यहाँ पे क्या होता है, volume of, volume of solute upon volume of solution, volume of solution multiply hundred, क्योंकि हम यहाँ पे परसेंटेज निकालेंगे। तो वॉल्यूम ऑफ सॉल्यूट हमें कितना गिवन है, 5.6 ml है। Volume of solution 80.6 multiply 100 हो जाएगा। अब यहाँ पे क्या करेंगे, पॉइंट से पॉइंट रिमूव कर देंगे, तो ये हमारे यहाँ पे कितना हो जाएगा, 5600 एंड यहाँ पे आ जाएगा 806। तो सबसे पहले मैं यहाँ पे क्या करूँगा, इसको 2 से डिवाइड कर लूँगा, तो यहाँ पे कितना होगा, टू फोर जा एट, जीरो का जीरो, टू थ्री जा सिक्स, एंड ये हमारे यहाँ पे कितना हो जाएगा, टू टू जा फोर, टू एट जा सिक्सटीन एंड डबल जीरो। अब मैं यहाँ पे इसको नॉर्मल डिवाइड कर लेता हूँ, two eight double zero divided by four zero three. तो सबसे पहले मैं यहाँ पे 6 से डिवाइड कर लेता हूँ, तो ये हमारे यहाँ पे कितना हो जाएगा, सिक्स थ्री जा एटीन एंड सिक्स फोर जा ट्वेंटी फोर, तो ये हमारे यहाँ पे आ जाएगा 2418। इसको यहाँ पे करते हैं सब्ट्रैक्ट, तो यहाँ पे कितना आएगा, 2 आएगा एंड ये हमारे यहाँ पे कितना आएगा, 9 में से 1 गए, यहाँ पे आ जाएगा 8 एंड यहाँ पे कितना आएगा हमारा, 7 में से 4 गए 3, तो यहाँ पे बचा 382। पॉइंट लगा के यहाँ पे 0 ले सकते हैं। अब हम यहाँ पे इसको 9 से कर सकते हैं, तो ये हमारे यहाँ पे कितना आएगा, नाइन थ्री जा ट्वेंटी सेवन एंड नाइन फोर जा थर्टी सिक्स। अब यहाँ पे सब्ट्रैक्ट करेंगे तो कितना आएगा, यहाँ पे, यहाँ पे आ जाएगा 3, 11 में से 2 गए, यहाँ पे बचा हमारा 9 एंड यहाँ पे हमारा कितना आएगा, 1 आ जाएगा, 193। पॉइंट लगा हुआ 0 ले सकते हैं। अब हम यहाँ पे किससे करेंगे, यहाँ पे 4 से करेंगे, तो ये हमारे यहाँ पे कितना आ जाएगा, फोर थ्री जा ट्वेल्व एंड फोर फोर जा सिक्सटीन, तो ये हमारे यहाँ पे कितना बचेगा, 8 बचेगा। 2 में से 1 गए 1 एंड 9 में से 6 गए 3, तो इसका जो हमारा फाइनल आंसर आएगा वो हमारे यहाँ पे कितना आएगा, 6.94 परसेंटेज बाय वॉल्यूम आएगा। तो होप आपको इस क्वेश्चन का आंसर मिल गया होगा। अब हम चलते हैं अपने नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ।